तोहरे दिहल जीवन मैया तोहरे पर ही अर्पित बा।
भारत कोई जमीन का टुकड़ा नहीं, एक जीता जागता राष्ट्र पुरुष है।
हमारे भोजपुरी में दो स्टार, यानी कि दो सबसे बड़े स्टार स्टार तो काफी हैं, लेकिन दो सबसे बड़े स्टार खेसारी लाल यादव, पवन सिंह, ये दो स्टारों का एक बहुत ही बड़ा मुकाबला होने जा रहा है दशहरा को। मतलब कि समझिए आप कि अभी तक गानों से ही इन दोनों स्टारों का मुकाबला होता था, लेकिन अब फिल्मों से भी इन दोनों स्टार का मुकाबला बहुत ही जल्द आपको देखने को मिलेगा। पता है कैसे? खेसारी लाल यादव का बहुत ही तहलका मचाने वाला जो फिल्म संघर्ष टू था, वो भी दशहरा में ही रिलीज होने वाला है, और पवन सिंह का हर हर गंगे वो भी दशहरा में ही रिलीज होने वाला है। तो अब आपको बताना है कि कौन सा सुपरस्टार का फिल्म सबसे ज्यादा चलेगी और कौन सा सुपरस्टार सबसे ज्यादा बवाल मचाएगा। वैसे अगर बात किया जाए दोनों का फिल्म का ट्रेलर के बारे में, तो दोनों का फिल्म का ट्रेलर जो है ना, वो दोनों का दोनों ही बेहतरीन है। और पवन सिंह के फिल्म में एक खासियत है, वो पैन इंडिया फिल्म है। और दूसरी चीज पवन सिंह के फिल्म में जिसका नाम हर हर गंगे है, उसमें एक खास कमी भी है कि उसमें जितना भी वीएफएक्स वगैरह यूज किया गया है ना, बहुत ही लो लेवल का वीएफएक्स यूज किया गया है। जैसे कि आप लोगों ने अभी देखा होगा, ट्रेलर तीन दिन पहले आया है हर हर गंगे का, उसमें आपको शुरू में ही एकदम दिखाया जाएगा कि एक बहुत ही बड़ा पक्षी उड़ रही है, लेकिन वो पक्षी ऐसा वीएफएक्स बनाया गया है कि क्या ही बताएं, बच्चे भी देख के ये समझ सकते हैं और वो बता देंगे कि ये डुप्लीकेट पक्षी है। तो बताइए ये कमी है कि नहीं है। उसके बाद आज से चार महीना पहले फिल्म का टीजर आया था जिसमें हमको मगरमच्छ दिखाया गया था, लेकिन वो मगरमच्छ के बारे में भी अगर बात करें तो उसको भी बच्चे लोग बता देंगे कि हाँ ये भी वीएफएक्स है और ये भी डुप्लीकेट है। मतलब कमी सिर्फ एक है, वो वीएफएक्स का। बाकी फिल्म का ट्रेलर बिल्कुल जोरदार है। और खेसारी लाल यादव का संघर्ष टू के बारे में तो कहिए ही नहीं। खेसारी लाल यादव इंस्टाग्राम पे लाइव आके बोले हैं कि हाँ भाई, हमारा जो फिल्म है वो संघर्ष टू आने वाला है दशहरा में। तो हम तो कहेंगे कि दोनों स्टार जो खेसारी लाल यादव और पवन सिंह हैं, उनको बराबर का प्यार देना चाहिए और दोनों स्टारों का फिल्म को है ना एकदम सुपर डुपर हिट कराना चाहिए भाई, क्योंकि पहली बार भोजपुरी में थोड़ा सा थोड़ा सा हट के कुछ देखने को मिल रहा है। तो जब हम उसका समर्थन करेंगे तभी ना वो थोड़ा सा और हट के कुछ और बेहतर बनाएंगे। बस यही कारण है कि हम आपके सामने आए हैं और बोल रहे हैं कि जब दशहरा आएगा तो माहौल एकदम टाइट कर देना है, दोनों सुपरस्टारों का फिल्म को एकदम सुपर डुपर हिट करा देना है। बाकी मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, प्रणाम, जय मगध, जय बिहार।